हेलो दोस्त और एक नया दीन और एक नया फोन मेरे पास है Vivo Y200, Vivo Y100 का सक्सेसर है जो आठ मैंने पहले लाँच हुआ था Vivo का Y-Switch आफलाइन में ज़्यादा विखता है सिर्फ दो चीजों के वज़े से पहला जो है लुक्स दूसरा है कैमेरा इस Vivo Y200 को मैंने खुद के पैसे से पर्सिस किया और पिछले साथ दिनों तक थोड़ा हेवी में यूज़ भी कर लिया मुझे पता है इस फोन में क्या-क्या कमिया है अगर आप एपोन लेने के लिए प्लैनिंग कर रहे हो तो एव वीडियो आप इंड तक देखते रहे है आज इस वीडियो में भी वो Y200 का एक honest review में आपके साथ सेयर करूँगा तो review सुरू बात करता हूँ इसकी unboxing से दोस्तों इसकी box packaging मुझे बहुत ही अच्छा लगा है इसको unbox करने के बाद पहला मिलेगा smartphone जिसका look तो awesome है उसे के साथ inbox आता है 44 watt का adapter type A2, type C का cable है, sync ejector pin है user manual guidebooks के साथ एक clear TV case है योगि इस phone के साथ box में सब कुछ मिल जाता है बाहर से आपको कुछ भी नहीं लेना है जब पहली बार इस phone को आप हाद में लोगे एक premium fill देगा इसका जो frame है वो flat edges में आता है इसका back panel दोस्तो glass का बना है आपको दिखकर लगेगा दोस्तो एक plastic का है नहीं दोस्तो एक glass का बना हुआ है और इसकी पीछे में matte finishing है without back case में इसको जब आप हाद में लोगे एक premium fill देगा phone का bill quality भी मजबूत रखा है back panel पीछे से दबता नहीं है weight थोड़ा सा ज़्यादा भारी है glass bag है इसलिए तो थोड़ा सा भारी होगा बाकि इसके पीछे में crisis नहीं आता है finger pin का Nissan भी नहीं आता है जब इसको आप हाद में लेकर use करोगे लोग तो notice करने वाला है क्योंकि इसकी back panel में aura light मिलता है दोस्तो दो camera housing के साथ एक LED flash light है और यह जो aura light है इसका color को आप change भी कर सकते हो बाकि font side से देखोगे तो यहाँ पर center punch hole है bezel और नीचे जो chain बहुत ही छोटा रखा है इसमें in-display finger pin sensor है जो हार बार accurate और fast काम करता है बाकि इसकी build quality को और भी ज़्यादा मजबूत करने के लिए इसमें IP54 का rating है याँकि एफोन छोटा मोटा waterproof phone है और इसमें आप SD card को use नहीं कर पाओगे इस Y200 में network connectivity तगड़ा मिल जाता है दोस्तो 7 bands 5G है, सारे important 5G bands का support है 4G plus भी continue रहता है यहाँकि जब आप online movie देखोगे या gameplay करोगे pink बहुत ही कम मिलने वाला है बाकि इसमें आप चुपके से call recording कर सकते हो और इसमें जो dual mic है और noise को बहुत ही अच्छी तरीके से cancelling कर लेता है खेर दोस्तो, डिस्पले का size भी बड़ा रखा है 6.67 inch, इसमें AMOLED panel है bezel और chain छोटा होने की बज़े से आप full view display का मज़ा ले सकते हो इस phone को जब आप use करोगे smoothness तो बरावर फिल होगा क्योंकि इसमें 120 hertz का refresh rate मिलता है और लगबख हार app में काम करता है दोस्तो बाकि इसमें 800 nits का peak brightness मिलता है अब इसको indoor पर, outdoor पर अराम से use कर सकते हो लेकिन दोस्तो आब इस phone से YouTube पर सिर्फ full HD में वीडियो को देख सकते हो 4K वीडियो का support नहीं है full HD में जो color contrast आता है वो आपको पसंद आएगा इसमें AMOLED display है दोस्तो इसके वज़े से जो black color है और deep देखाई देता है color accuracy भी बहुत ही अच्छा आता है वो भी देखकर मज़ा आएगा लेकिन इसमें single speaker है दोस्तो loudness तो बराबर मिल जाता है लेकिन इसमें base जो है बहुत ही कम आता है इसके वज़े से movie देखने का जो experience है loud speaker में यहापर खराब हो जाता है अगर इसमें dual studio speaker रहता तो और भी अच्छा होता है iPhone हाल पिलाल में latest Android 13 में run हो रहा है और इसमें fantasy 13 है जोस्तो fantasy 13 के बारे में बात किया जाए तो इसमें थोड़ा बहुत आपको pre install app देखने को मिल जाएगा जिसको आप manually uninstall कर सकते हो hot apps hot games की checker भी है और इसकी software में भी थोड़ी बहुत bugs है लेकिन इसमें अच्छा-च्छा features भी मिल जाता है इस phone में जो सारा hidden features मिलता है इसके उपर मैंने एक वीडियो अफ्लोट किया मेरे second channel में वीडियो का link आपको description पर मिल जाएगा एक वीडियो खतम होने के बाद आपको वीडियो देख साकते हूँ इस phone में Wi-Fi 5 है और Bluetooth 5.1 है अभी के time में जो सारा phone launch हो रहा है सभी phone में Wi-Fi 6 मिलता है और Bluetooth 5.2 या 3 मिलता है खेर दोस्तो इस Vivo Y200 की पीछे में है dual camera setup प्राइमारी जो sensor है 64 megapixel जिसमें OIS है और इसमें 2 megapixel मिलता है 64 megapixel के हिसाफ से जो photo आता है और धांसू photo निकल कर देता है दोस्तो हार फोटो में आपको अच्छा color देखने को मिल जाएका color को जादा बुष्ट नहीं करता है sky का color को भी अच्छी रखता है कुछ photo में जूम करके दिखा रहा हूँ आप एपर देख सकते हूँ अच्छा detailing के साथ photo को capture करता है specially false skin tone की color को इपोन अच्छी तरीके से manage कर लेता है हार फोटो में पीछी की तरफ जो dynamic range है उसको भी बड़िया तरीके से manage करता है जब मैंने प्रोटेट बूड में photo कीचा तो इसमें 2x zoom नहीं होता है लेकिन जो 1x zoom होता है उसमें भी अच्छा photo आता है अच्छा color के साथ आता है skin tone का color को भी अच्छी तरीके से manage करता है और हार फोटो में पीछे की तरफ जो dynamic range है उसको भी बड़िया तरीके से manage कर लेता है इसकी back camera से और selfie camera से आप full HD में 30% वीडियो को record कर पाओगे दोस्तो back camera में तो थोड़ा बहुत stable video record कर लेता है OIS के वज़े से लेकिन इसमें जो OIS मलता है वो सस्ता वाला OIS आप बता सकते हो autofocus भी fast है दोस्तो selfie camera से भी अब अच्छा video record कर सकते हो इस phone को मैं पिछले 7 दिनों से use कर रहा हो और इसके सारी photo sample और video sample देखने के बाद मुझे लग रहा है दोस्तो photo के मामले में ये phone जबदस्त है अगर इसमें 4K video का support रहता और इसका OIS थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा होता तो ये phone एक perfect phone बन जाता हो camera के मामले में दोस्तो आपको पता है भीवो की phone में अच्छा processor भी मिलता है लेकिन इस phone में बहुत ही powerful chipset मिलेगा ओभी snapdragon की तरफ से 4 Gen 1 6 nanometer पे बना हुआ है मेरे testing में 4 लग प्लस अंतुदूस को रहा है उसके सबसे normal use में ये phone कभी भी अटकता नहीं दोस्तो smooth feel होता है app opening बहुत ज़्यादा fast है app opening, app close में जो animus आने वो भी smooth मिलता है यहूंकि अगर आप phone को heavy में use करते हो तो ये phone कभी भी hang वेगरा नहीं होगा इसमें आप busy में जैसा game 40 पीस में खिल सकते हो जाइरो मुझे ठीक ठाक लगा है 40 पीस के इसाफ से gameplay दोस्तो इसमें इतना ज़्यादा smooth नहीं मिलता है एक दो match तो आपको smooth मिल जाएगा लेकिन उससे ज़्यादा match खेलोगे तो इसका जो gameplay थोड़ा बहुत attack-attack के चलता है फिर भी इसमें आप casual gaming कर सकते हो अच्छी बात हो है गेम खेलने के दौरान एपोन जादा hit नहीं करता है इसमें एक ही RAM variant मिलता है 8GB 120, 8GB variant LPDDR4X RAM है यह Office 2.2 का storage staff है RAM management इसमें आपको धासो में ले जाएगा overall दोस्तो अगर आप casual gaming करते हो अगर आप phone को heavy में यूज़ करते हो तो iPhone आपके लिए perfect होगा मैं तो भूली गया दोस्तो इस भी वो Y200 में 3.5M audio jack नहीं मिलता है तो इसका बात आप भूली जाओ खेर इसमें जो 4800 अमेज की बैटरी मिलता है अगर आप 44W की adapter से charge करोगे तो full charge होने के लिए ज़्यादा time नहीं लेता है एक घंटे के अंदर charge हो जाता है और अच्छी बात तो है charging के टाप में एफोन heat भी नहीं करता है लेकिन इसका battery backup आपको super मिल चाहेगा अगर आप 4G network में phone को use करते हो तो सारे दिन का battery backup निकल कर देदेगा अगर आप 5G network में इस phone को use करते हो तो दिन में आपको दो बार charge करना होगा यह अंदर की बात था मैंने आपको चुटके से बता दिया लेकिन अब में मुद्द की बात करते है इस भी वो Y200 को खरीदना चाहे के नहीं इस Y200 का 8GB 120, 8GB फिरेंट का price है 21,999 रूपेस और price की से अबसे इस phone में सिर्फ तीन major problem देखने को मिलेगा पहला जो problem है दोस्तो एफोन वीडियो ग्राफिक के लिए इतना अच्छा नहीं है दूसरा जो कम्या है दोस्तो गेमार के लिए phone परफेक्ट नहीं होगा एफोन आपके लिए परफेक्ट हो जाता है इस price range में क्योंकि इस price range में एफोन बड़ी आसा design के साथ आता है must will quality है, display का quality भी जबदस्त है फिर भी आपका क्या opinion है दूस्तों Veebo Y200 के बारे में आप मुझे comment में जुरू बता सकते हो मैंने तो honestly बता दिया इस phone में क्या-क्या कम्या है और क्या-क्या अच्छी है मैंने मेरा काम honestly कर दिया आप भी आपका काम honestly कर सकते हो यह वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी helpful लगाए तो एक like करके चानल को subscribe करके हमारे साथ जूड़े रहिए ऐसे honest review देखने के लिए बागी हो साके तो एक वीडियो आपके दोस्त के साथ share कर देना उसका और हमारा दोनों का मदद हो जाएगा तो अज के लिए इतना ही दोस्तो